दोस्तों, इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे आप जो है जो भी थीम है उसको अपने ऑफलाइन अपने लोकल सिस्टम में डाउनलोड कर सकते हैं। लोकल सिस्टम में डाउनलोड करके यूज करना और किसी भी तरह तरह का कस्टमाइजेशन या डेवलपमेंट करना ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि जब लोकल में आप करते हैं तो ज़्यादा आप स्मूथली सब चीज़ों को आसानी से कर सकते हैं। वही अगर ऑनलाइन करते हैं, ऑनलाइन जैसे यहाँ पे भी टेक्स्ट एडिटर दिया गया है थीम के अंदर, आई होप कि आपको पता होगा। जब आप इस पे एक्शन पे क्लिक करेंगे, एडिट कोड पे आएंगे तो ये इंटरफेस आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आपको फाइल नेम से सर्च करना पड़ेगा और उस फाइल नेम को पता करने के बाद आपको सर्च करना पड़ेगा वो सेक्शन, तभी जाकर वहाँ पे कुछ कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं, कुछ चेंजेस कर सकते हैं, कस्टमाइजेशन, अपना कोड लिख सकते हैं, तो ये सब करना पड़ेगा। बट अगर आप लोकल में करते हैं तो लोकल में बड़े आसानी से आपका जो लोकल में टेक्स्ट एडिटर है जैसे वी एस कोड, वहाँ पे आसानी से फाइल को सर्च कर सकते हैं या फिर किसी भी फाइल से किसी एक पार्टिकुलर सेक्शन को सर्च कर सकते हैं और वहाँ पे अपना लॉजिक पुट कर सकते हैं। ओके, तो थीम का कस्टमाइजेशन आसानी से कर सकते हैं अगर आप लोकल सिस्टम में करते हैं तो। तो ये आसान होगा दोस्तों, थीम किट के मदद से आप डाउनलोड कर लीजिए थीम। आपके पास अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो एक और ऑप्शन अवेलेबल है, वो ऑप्शन ये है, एक्शन पे क्लिक करना है एंड then यहाँ पे डाउनलोड थीम फाइल का ऑप्शन आएगा। अगर आपको कमांड लाइन थोड़ा कॉम्प्लेक्स अगर लग रहा होगा तो ये भी कर सकते हैं, बट दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये बहुत ही ईजी और आसान है। ओके, इसका मैं प्रोसेस अभी मैं बताने वाला हूँ। अगर आपको लगता है, अगर आपके पास ईमेल एक्सेस है तो फिर आप डाउनलोड कर सकते हैं। वो डाउनलोड करेंगे तो ईमेल आईडी पे हो जाएगा फाइल और वहाँ से थीम को अपने सिस्टम में डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। ओके, और जो भी कॉन्फ़िगरेशन आप कर रहे हैं, जो कस्टमाइजेशन कर रहे हैं, उसी को आप ऑनलाइन आकर चेंजेस कर सकते हैं। ये प्रक्रिया भी सही है, बट कभी-कभी होता क्या है कि ये जो ईमेल आईडी होता है, जो अकाउंट यूज कर रहे होते हैं, वो किसी एक ऑर्गेनाइजेशन का होता है। ओके, मान लीजिए कि आप किसी एक कंपनी में काम कर रहे हैं तो उस कंपनी का ईमेल आईडी होगा, या फिर किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हैं तो उस क्लाइंट का ईमेल आईडी होगा। तो अगेन आपको क्लाइंट से कांटेक्ट करना पड़ेगा, अगर क्योंकि फाइल जब डाउनलोड करेंगे तो उसी ईमेल आईडी पे जाएगा, तो क्लाइंट को कांटेक्ट करके उस ईमेल आईडी से फाइल को आपको मंगवाना पड़ेगा, जो कि अगेन कहीं ना कहीं क्लाइंट का रिप्लाई आने में टाइम लगेगा क्योंकि उसका एक्सेस आपके पास नहीं है, तो ये थोड़ा लेंदी प्रोसेस हो जाता है। ओके, तो दोस्तों बेटर तो यही होता है कि आप लोकल सिस्टम में डाउनलोड करके करें, वो भी थीम किट से, वो ज़्यादा बेटर होगा, राइट। अगर आप डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो इसी का कॉपी बन जाएगा। तो अगर मैं अभी दिखाऊं डुप्लीकेट, तो डुप्लीकेट थीम भी बन जाएगा। ये भी देख सकते हैं डॉन है और ये कॉपी डॉन बन गया। तो कभी-कभी होता क्या है कि जब आप ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं हैं, आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, आ, मतलब अभी आप सीख रहे हैं, तो दोस्तों जो थीम है, जो पब्लिश थीम है, जो अभी रनिंग मोड में है। कभी-कभी होता क्या है कि आप लाइव प्रोजेक्ट में कुछ चीज़ों को कॉन्फ़िगर करते हैं तो वो जो लाइव प्रोजेक्ट है, वो लाइव जो स्टोर है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, क्योंकि अभी वो उस लोग उस पर सब ऑर्डर कर रहे हैं, परचेस कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। तो अगर मान लीजिए इसमें एट द सेम टाइम आप कोड भी कर रहे हैं और लाइव भी है, दोनों चीज़ है दोस्तों, इस केस में एक प्रॉब्लम आ जाएगा। प्रॉब्लम ये होगा कि लोग भी देख पाएंगे आपके चेंजेस को। आप कभी-कभी क्या करते हैं, डॉम में कुछ चीज़ों को रेंडर करते हैं, लाइक ऑब्जेक्ट को डॉम में प्रिंट कर दिए, ओके। कभी-कभी कंसोल, कंसोल में करते हैं, कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो लोगों को पता नहीं चलना चाहिए। तो बेटर है कि उसका कॉपी ले लीजिए, जैसा मैंने आपको बताया। कॉपी करने के बाद उस कॉपी वाले जो थीम है उसमें चेंजेस कीजिए, ओके, उसमें कॉन्फ़िगर कीजिए और वो आपका काम हो गया तब जाकर उसको पब्लिश कर दीजिए। तो ये भी प्रोसेस यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है। तो आप जैसे मैंने यहाँ पे कॉपी किया, कॉपी वाले थीम में मैं यहाँ पे जाऊँगा, एडिट करूँगा, ओके। आप बोलेंगे कि ठीक है एडिट तो मैं कर सकता हूँ, बट कॉपी वाला जो मैं किया था इस थीम को मैं कैसे देखूँ, मतलब मैं क्या चेंजेस कर रहा हूँ, उसका क्या असर पड़ रहा है हमारे स्टोर पे, मैं वो कैसे देख पाऊँगा। तो दोस्तों बहुत आसान है, जस्ट इस पर क्लिक करना है, प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो वो जो थीम है, जो कॉपी वाला थीम था, ये वाला थीम यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे कि you are previewing copy of Don, ठीक है। तो अब जो भी चेंजेस करेंगे इस थीम में, यानी कि जब एडिट करके करेंगे तो केवल आप ही देख सकते हैं, क्योंकि ये पब्लिश नहीं हुआ है तो कोई दूसरा बंदा नहीं देखेगा, दूसरा बंदा केवल ओरिजिनल देखेगा। तो दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन होता है अगर लाइव प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं तो। उससे क्या होता है, कोई इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। जब जैसे ही आपका चेंजेस हो जाएगा, आप क्या कीजिए, एक्शन पे आइए और उसके पब्लिश कर दीजिए। ये पब्लिश कर देंगे तो ये आपको सब सभी लोग जो है इस थीम को देखना देखने लगेंगे, ओके। तो अगर आप आ, सीख रहे हैं और लाइव प्रोजेक्ट है तो आप ज़रूर कॉपी कर लें और उसमें चेंजेस कीजिए, ज़्यादा बेटर होगा। नाउ ये तो समझ गए। दूसरा, अब आते हैं थीम किट पे। तब थीम किट को कैसे, थीम किट की मदद से कैसे डाउनलोड करेंगे थीम को अपने लोकल सिस्टम में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं लास्ट वीडियो में भी बताया था चोको करके, जो अगर विंडोज़ यूज कर रहे हैं तो, और जनरली लोग विंडोज़ यूज करते हैं। अगर आप लिनक्स वगैरह यूज करते हैं तो लिनक्स का भी एक कमांड है theme kit, theme kit install करने के लिए, लाइक ब्रू इंस्टॉल करना पड़ेगा अगर मैक ओएस है तो, and then theme kit. Main motive ये है थीम किट इंस्टॉल होना चाहिए। तो यहाँ पे चोको की मदद से आप थीम किट इंस्टॉल कर लीजिए। थीम किट इंस्टॉल करने के बाद जो है बस ये कमांड रन करना है। इंस्टॉल करना मतलब क्या, आप जस्ट ये कमांड रख, चोको आप इंस्टॉल कीजिए, उसके बाद चोको इंस्टॉल थीम किट ये कमांड लाइन इंटरफेस जो है वहाँ पे रन कर दीजिए, that's it, theme kit install हो जाएगा।
इंस्टॉल होने के बाद जिस किसी भी फोल्डर में आप जाकर इस कमांड को रन करेंगे, थीम, theme kit install होने के बाद थीम जो है ये आपका सिस्टम अंडरस्टैंड करेगा, समझेगा कि हाँ थीम का मतलब theme kit को रेफ़र किया जा रहा है और वहाँ से चीज़ों को डाउनलोड करना है, मतलब आपके स्टोर को आप एक्सेस कर सकते हैं सी एल आई के माध्यम से। ये आपका एक टाइप का कमांड लाइन इंटरफेस हो गया। Then get, gate मतलब डाउनलोड करने के लिए, लिस्ट, पासवर्ड, पासवर्ड कहाँ से मिलेगा दोस्तों, तो अभी मैं बता रहा हूँ। स्टोर, स्टोर आपको मिल जाएगा, जाहिर सी बात है। पासवर्ड आपको मिलेगा, लेट्स गो टू द, यहाँ पे आप जाएंगे ऐप्स में, ऐप्स में आप जाएंगे एंड then apps में जाने के बाद आपको यहाँ पे develop, develop app and then यहाँ पे डेमो मिल रहा है आपको, मैं ऑलरेडी क्रिएट किया हूँ। एंड then यहाँ पे API credential, let's see, admin scope, configure store front scope. तो दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा एडमिन एपीआई इंटीग्रेशन में आपको एपीआई, एडमिन एपीआई मिलेगा और वेब हुक मिलेगा, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। वेब, वेब हुक के बारे में भी मैं बताऊंगा, ये सब इंपॉर्टेंट टर्म है। तो let's go to the configuration and then okay, एक सेकेंड, जब भी आप ऐप क्रिएट कर रहे हैं, प्राइवेट ऐप क्रिएट कर रहे हैं, तो इन सारे चीज़ों को अलाउ करना पड़ेगा। लाइक थीम इंस्टॉल करना चाहते हैं, ठीक है, web hook subscription, it's okay. तो आपको यहाँ पे रीड राइट एक्सेस यहाँ पे देना पड़ेगा, सारा एक्सेस दे दीजिए। Okay, like write a product, read product. कभी-कभी होता क्या है कि आप किसी दूसरे सोर्स से प्रोडक्ट ऐड करते हैं या फिर रीड कर सकते हैं, रिपोर्ट को देख सकते हैं, सारे चीज़ कर जो भी है, तो उसमें कहीं थीम भी मिलेगा, ठीक है। View and manage the, manage the file, तो ये शायद थीम के लिए होगा, तो इसको आपको टिक करना पड़ेगा। Read and write, read and write करेंगे तो डायरेक्टली एक कमांड लाइन करके, कमांड लाइन की मदद से पब्लिश कर सकते हैं, तो ये आसान हो जाता है दोस्तों। Okay, API credential and API credential में API की एंड एपीआई सीक्रेट यहाँ पे मिल रहा है। बट दोस्तों आपको ये नहीं करना है, आपको अभी, पहले यहाँ पे पासवर्ड भी मिल जाता था, प्राइवेट ऐप क्रिएट कर सकते थे, बट अभी थोड़ा इंटरफेस चेंज हुआ है, ठीक है। अभी दोस्तों आपको एक मिलेगा गेट theme kit password, तो उसके लिए theme kit एक एक्सेस ऐप यूज करना पड़ेगा, ठीक है। Theme kit access app, इस ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये फ्री है, इजीली अवेलेबल है और यहाँ पे आपको पासवर्ड मिल जाएगा। Easily grant access, create share theme kit password that developer can use to access the theme kit C L I.
तो जाहिर सी बात है ये जो सी एल आई है, सी एल आई मतलब कमांड लाइन इंटरफेस, कमांड के मदद से आप डाउनलोड कर पा रहे हैं अपने लोकल सिस्टम में और ऐड कर पा रहे हैं। तो ये सारा चीज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना पड़ेगा और store name, store name again बहुत आसान है, मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे गए तो ये आपका स्टोर नेम हो गया, ये वाला चीज़, ठीक है। तो ये आपका हो गया store name. Let's go and इस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हैं, थीम डाउनलोड कर सकते हैं। नाउ दोस्तों एक तो ये उपाय है, पासवर्ड हो गया, स्टोर हो गया and theme ID. Okay, download करने के लिए एक चीज़ और करना पड़ेगा, वो है थीम आईडी। मतलब आप कनेक्ट तो हो गए अपने स्टोर से, क्योंकि आपने पासवर्ड डाला, स्टोर नेम डाला, तो आप जस्ट कनेक्ट हुए हैं। अब आपको थीम डाउनलोड करना है तो थीम आईडी प्रोवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि आपके स्टोर में मल्टीपल टीम्स हैं। तो कौन सा थीम आप यूज करना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आपको थीम आईडी देना पड़ेगा। ये कहाँ से मिलेगा दोस्तों? तो ये मिलेगा आपको यहाँ पे थीम्स के बाद एक आईडी यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, वो है थीम आईडी। ये डॉन के लिए है। उसी टाइप से, आ, उसी टाइप से मैं अगर दिखाऊँ, लेट्स सी दिस वन, तो अगर मैं यहाँ पे ऑनलाइन स्टोर में जाता हूँ थीम के सेक्शन में, फिर अब मान लीजिए कि ये वाला थीम, इसका आईडी चाहिए, तो दो ऑप्शन है, आइदर एडिट पे क्लिक कीजिए, एक्शन पे क्लिक करके एडिट कोड, अदरवाइज कस्टमाइज पे क्लिक कीजिए। थीम्स के बाद जो आईडी नज़र आ रहा है वो जो है थीम आईडी है, उसी आईडी को यहाँ पे आपको डालना है, ठीक है। थीम आईडी के केस में वही डालना है। तो इस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हैं। To download a specific theme and create a config YAML file that connect with connect this theme with a local version in the directory you just created, run the following command. मतलब ऊपर वाला आप नहीं भी करेंगे तो चलेगा, जस्ट आप एक डायरेक्टरी क्रिएट कीजिए, मतलब फोल्डर क्रिएट कीजिए, उसमें ये कमांड रन कर दीजिए, जिसमें आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा जो कि थीम की ऐप से मिल जाएगा, स्टोर डालना पड़ेगा, थीम आईडी डालना पड़ेगा, थीम आईडी, थीम्स के बाद जो आईडी यहाँ पे नज़र आता है ये वाला आईडी यहाँ पे मिल जाएगा। इससे जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करेंगे तो आपको config dot M L file, देखिए दो ऑप्शन है, ऐसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है कि आप जो है किसी भी फोल्डर में, जिस फोल्डर में डाउनलोड करना चाहते हैं, एक कॉन्फिग डॉट एम एल करके एक फाइल होगा, उसको आप क्रिएट कर लीजिए इसी नेम से, ठीक है, इसी नेम से क्रिएट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों क्या होगा, आ, उसके बाद उसमें कुछ सेक्शन ऐड करना है, मैं अभी आपको बताता हूँ उसमें क्या ऐड करना है। कॉन्फिग डॉट एम एल, उसके बाद मैं अगर यहाँ पे जाऊँगा तो इसका कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगा। अगेन वो सेम चीज़ है ऑलमोस्ट। Config dot M L में आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा, थीम आईडी डालना पड़ेगा, स्टोर नेम डालना पड़ेगा। जब आप वो कमांड रन करके भी डाउनलोड करेंगे तो ये फाइल ऑटोमेटिक जनरेट होता है। इस फाइल में ये सारे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल रहते हैं। तो एक हो गया लोकल डेवलपमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए है लोकल, मतलब अपने लोकल सिस्टम में, जिसमें आप प्रॉक्सी देख सकते हैं। लोकल होस्ट मतलब आप अपने सिस्टम से रन कर सकते हैं थीम को, ठीक है। ये कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ये प्रोडक्शन के लिए, टेस्ट के लिए है। तो ये एक कॉन्फ़िग फाइल आप क्रिएट करके भी कर सकते हैं। अगर config file config dot M L file create कर लिए, एम एल में इंडेंटेशन इंपॉर्टेंट होता है, डेवलपमेंट कॉलन, उसके बाद एक यहाँ पे देख सकते हैं इंडेंटेशन सही होना चाहिए तभी ये वर्क करेगा। एम एल का करेक्ट सिंटैक्स आपको लिखना पड़ेगा। अदरवाइज़ अगर ऑलरेडी आप ये कमांड यूज कर रहे हैं थीम डाउनलोड करने के लिए तो ऑलरेडी एम एल फाइल ये क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। अगर पहले से एम एल फाइल अगर आप क्रिएट क्रिएटेड है या फिर क्रिएट करना चाहते हैं, मान लीजिए कि कोई दूसरा थीम से नया थीम डाउनलोड करना चाहते हैं, पहले से ऑलरेडी आपके पास थीम है, तो उसका एम एल वाला किसी दूसरे फोल्डर में कॉपी कर लीजिए और पासवर्ड वगैरह तो सब सेम होगा, थीम आईडी बस चेंज करना होगा, ठीक है। पासवर्ड स्टोर सेम रहेगा, थीम आईडी बस चेंज करना है। और थीम आईडी चेंज करने के बाद एक कमांड रन करना है, थीम गेट, दैट्स इट. आपको डाउनलोड, वो नया वाला थीम डाउनलोड हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों मैं भी जब डेवलपमेंट करता हूँ Shopify में, तो पहले जो थीम है, मतलब एक स्टोर में कई सारे थीम होते हैं, दूसरे थीम को डाउनलोड अगर करना है मुझे तो मैं ये इतना बड़ा सा कमांड मेरा नहीं रन करता, theme new hyphen hyphen password then store name then theme ID. मैं क्या करता हूँ, जस्ट एम एल फोल्डर एक फाइल बना लेता हूँ जिसमें पासवर्ड वहीं से कॉपी कर लिया क्योंकि ऑलरेडी अवेलेबल है, थीम आईडी केवल चेंज किया, थीम आईडी आपको जैसा मैं बताया था वैसे मिल जाएगा यहाँ पे थीम के बाद यहाँ पे जो ऊपर में मिल रहा है, और थीम गेट कर दीजिए, थीम ये वाला मतलब C L I command run कर दीजिए, थीम गेट, दैट्स इट. उस फोल्डर में एम एल फाइल होना चाहिए कॉन्फिग डॉट एम एल। तो कुछ इस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हैं, अपने लोकल में भी रन करके चेक कर सकते हैं और सब कुछ सही हुआ तो उसको पब्लिश भी कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों आप ये मैं फ़ाइल आपको दे दूंगा, इसका लिंक दे दूंगा, आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है जो कि बहुत ही आसान है। और नाउ मैं एक्सप्लेन कर दिया हूँ थोड़ा बहुत तो आपको आइडिया हो गया होगा। ओके, तो दोस्तों इस प्रकार से आप, आप दो, दोस्तों इस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं लोकल सिस्टम में और उसे अच्छे से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं और थीम को भी डेवलप कर सकते हैं। न्यू थीम डेवलप करना है तो आप थीम न्यू ऐसे ही कीजिए, ओके, एंड थीम का एक नेम दे दीजिए और ये क्या करेगा, running the theme new command does the following.
Generate a basic theme template locally, create a new theme in your Shopify store, upload the new file to the Shopify store, creates और update your config dot M L file which with the configuration for your new theme. तो न्यू थीम भी बना सकते हैं, प्रीवियस थीम भी उसमें कौन चेंजेस कर सकते हैं। ये सारे चीज़ों को बड़े आसानी से आप कर सकते हैं। पब्लिश कैसे करेंगे, तो यहाँ पे बोला है थीम वॉच। थीम वॉच करेंगे तो push update to your theme, वो जो भी इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए उसके लिए, इंटरनेट कनेक्शन होने के बाद अगर ये कमांड रन करेंगे तो पब्लिश भी हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप कमांड लाइन इंटरफेस के द्वारा थीम को, Shopify थीम को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, उसमें कस्टमाइज़ कर सकते हैं, नया थीम बना सकते हैं, अपना लॉजिक लिख सकते हैं। तो ये सारे प्रोसेस को आसानी से आप कर पाएंगे। मैं रिकमेंड दोस्तों करूंगा कि थीम किट यूज कीजिए, लोकल में ही डेवलप कीजिए, ज़्यादा बेटर होगा। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा लिक्विड का थोड़ा अलग सिंटैक्स होता है जो आगे मैं आगे के वीडियो में बताऊंगा। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for your support.